अर्ज है, दवा भी काम ना आए कोई दुआ न लगे, दवा भी काम ना आए कोई दुआ न लगे, मेरे खुदा किसी को प्यार की हवा न लगे।
आइए, welcome.
भैया कुछ wedding card दिखा सकते हैं?
ये देखिए हमारा लेटेस्ट डिजाइन है।
नाइस ना?
Wow, awesome.
जैसी आप कस्टमाइजेशन चाहे वैसा कार्ड बन जाएगा। ये देखिए, यही चीज रेड कलर के अंदर। और ये देखिए, ये थोड़ा डिफरेंट डिजाइन है।
वही वाला अच्छा लग रहा है।
So you like this one?
या।
White वाला ना? So that's final.
Hello.
Hello Mishu.
Hi Rohit.
हम अभी मिल सकते हैं क्या?
यार एक्चुअली मैं बाहर आई हुई थी, मैं फ्री होके बात करूँ?
या ओके।
हाँ ठीक है, bye bye, see you.
Congratulations to both of you. यार तुमने कभी अपने रिलेशनशिप के बारे में बताया नहीं। फेसबुक पे कॉम्प्लिकेटेड लिख रखा है। आखिर है कौन मेरी भाभी यार?
अरे यार अब तो यार उसकी शादी होने वाली है।
शादी होने वाली है? क्या बात कर रहा है?
हाँ यार, मुझसे मुझसे बहुत बड़ी मिस्टेक्स हो गई यार।
कितना टाइम हो गया तुम्हारे रिलेशनशिप को?
यही कुछ 11 महीने।
11 महीने।
तो फिर ब्रेकअप कैसे हुआ? I mean, उसने तुम्हें धोखा दिया?
नहीं यार।
तो फिर उसकी लाइफ में कोई और भी था?
नहीं यार।
तो फिर तुम्हारी लड़ाई हुई होगी और उसने अपने घर पे बताया नहीं होगा।
नहीं यार, ऐसा तो कुछ भी नहीं है यार।
तो फिर हुआ क्या यार, बता मुझे, कहाँ मिले, क्या हुआ, शुरू से सब बता।
यार क्या बताऊं, पहली बार मैंने उसे बैडमिंटन खेलते हुए देखा था। मैं स्कूटी से अपने फ्रेंड्स के पास बैडमिंटन खेलने जा रहा था, तभी वो मुझे बैडमिंटन खेलते हुए दिखी। उस टाइम याद है मुझे, शटलकॉक नीचे गिरी थी और जब वो उसे उठा रही थी तो उन्होंने मुझे नोटिस कर लिया, तो मैं जल्दी से वहाँ से चला गया। अगले दिन फिर वो मुझे दिखी। उनकी शटलकॉक ऊपर ट्री में फंस गई थी। वो और उनकी फ्रेंड उसे निकाल नहीं पा रहे थे। वो बहुत परेशान थी। तो मैंने उनकी फ्रेंड से रैकेट लेके वो शटलकॉक निकाल दी।
Thank you.
You are welcome. तीसरे दिन मैं अपने फ्रेंड्स के लिए शटलकॉक लेकर जा रहा था, तभी वो मुझे फिर वहीं दिखी। मैं वहां रुक के उनको देखने लगा। अचानक से उनकी शटलकॉक एक गाड़ी के नीचे आ गई। वो बहुत मायूस हो गई थी।
तभी मेरे दोस्त का कॉल आया। हेलो।
हेलो रोहित।
हाँ भाई।
अबे कहाँ रह गया? जब से तेरा वेट कर रहे हैं। शटल कॉक लेके आ रहा है ना?
यार आज तो मैं नहीं आ पाऊँगा, एक्चुअली बहुत ज़रूरी काम पड़ गया है यार। मैंने सोचा मैं तो स्कूटी पे जाके शटल कॉक ले आऊँगा, पर वो कहाँ से जाएंगे, तो मैंने वो दोनों शटल उनको दे दी। Take this.
अरे thank you.
You welcome.
Actually अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं।
It's okay, कोई बात नहीं।
नहीं, आप मुझे अपना नंबर दे दो, मैं आपको paytm कर दूँगी।
Okay, 9654
9654 558।
558 225।
आपका नाम?
Rohit.
Rohit. Thank you Rohit.
फिर मैं पूरे दिन परेशान रहा कि कब आएगा ये paytm.
100 रुपए के लिए परेशान था तू भी यार।
अरे यार 100 रुपये के लिए नहीं, उनके नंबर के लिए। फिर रात को उनका paytm आया और उन्होंने व्हाट्सअप किया कि पैसे मिल गए क्या। फिर उनका नंबर मिलते ही मैंने तो उनको बहुत सारे मैसेज कर दिए, पर कोई आंसर ना मिलने पर मैं डर गया। मुझे लगा वो नाराज़ हो गई।
फिर?
अरे यार वो सो गई थी।
अच्छा।
फिर सुबह उन्होंने मैसेज किया और हमारी बात होनी शुरू हो गई। मैंने उन्हें बताया कि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, इतना पैकेज है।
और वो क्या करती है?
यार वो paytm में ही HR manager है।
अच्छा।
फिर बहुत बात होने पर उन्होंने एक दिन बोला,
हम कभी मिलेंगे कि बस फ़ोन पर ही बात करते रहेंगे?
मैं काफ़ी नर्वस हूँ क्योंकि मैं आज तक कभी किसी से ऐसे मिला नहीं हूँ और आपके सामने मैं कुछ नहीं बोल पाऊँगा, मुझे डर लगता है।
क्यों, क्या मैं भूत हूँ?
फिर टाइम बीतता गया, हम लोग सिर्फ फ़ोन पर ही बात करते रह गए, कभी मिल ही नहीं पाए। एक बात बताऊँ, और फिर एक दिन उन्होंने बताया कि मुझे लड़के वाले देखने आ रहे हैं।
कल मुझे लड़के वाले देखने आ रहे हैं।
क्या? मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आप प्लीज़ उनसे अच्छे से मत मिलना, और हो सके तो प्लीज़ 4 साल तक रुक जाओ।
तुम मुझसे शादी करोगे क्या?
मैं घबरा गया और वहीं बात ख़त्म कर दी।
तेरी बातों से तो लगता है कि दोनों एक दूसरे के लिए इंटरेस्टेड थे।
मुझे भी यही लग रहा था यार, पर पता नहीं वो बीच बीच में कहाँ गायब हो जाती थी। फिर मैं भी उन्हें मैसेज नहीं करता था। और एक दिन उन्होंने बोला,
हेलो रोहित, फ्री हो तो शिप्रा मॉल आ जाओ, शायद हम इस जन्म में मिल जाएं।
हेलो, अभी? ओके I will, मैं ट्राई करता हूँ। उस दिन मैं फ्री तो था, पर समझ नहीं आया कि क्या करूँ और नहीं जा पाया।
फिर क्या हुआ?
फिर बहुत दिन बाद उनका कॉल आया, तो पहले तो मैं बहुत खुश हुआ। हेलो, हाँ Mishu, I am good, how are you?
मेरी शादी फिक्स हो गई है,
But जैसे ही पता चला कि उनकी शादी फिक्स हो गई है तो बहुत ख़राब लगा।
ओके,
तो मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ क्योंकि मुझे तुम्हें अपनी शादी का कार्ड देना है।
अब तो मिलना ही पड़ेगा।
तो तुम मुझसे कहाँ मिलोगे?
महाराजा रॉयल किचन में।
हाँ ओके, कॉल कर देना।
Okay, see you there, bye bye.
Bye.
अब तो मिल ले जाकर मेरे भाई।
कल ही जा रहा हूँ, कल वो मेरे को कार्ड देने आ रही है।
ओह सॉरी, पर जो भी कल हो लास्ट मुलाकात के बारे में मुझे बताना कि क्या हुआ।
हाँ ओके,
चलते हैं फिर।
चल।
Sir, what would you like to have?
You will have something?
Yeah, sure. Coffee?
2 coffee.
Anything else, sir? Okay.
My wedding card.
Wow, nice card.
I know, Mish की पसंद का है।
Mishu, आज मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ।
बोलो।
मिशु, तुम्हें पता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता था।
था?
हाँ, I mean करता हूँ।
करते हो?
अरे जो भी है यार, I love you Mishu. मैं तुमसे प्यार करता था, करता हूँ और करता रहूँगा। प्लीज़ एक बार मुझे अपने दिल की बात बोलने दो,
But now I'm getting married to Mish. Don't forget that.
वो तो मैं कभी भूल भी नहीं पाऊँगा।
Good for you.
तुम दुनिया में जहाँ भी रहोगी, मेरी फीलिंग्स हमेशा तुम्हारे लिए ही रहेंगी। और ये सब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आज के बाद हम कभी भी नहीं मिलेंगे। अब जो मैं तुमसे बोलने जा रहा हूँ शायद तुम्हें ये फिल्मी डायलॉग लगे, पर ये सच है। मिशु, मुझे पहली बार तुम्हें देखते ही प्यार हो गया था और मैंने तभी तय किया था कि मैं आगे की ज़िंदगी तुम्हारे साथ बिताऊंगा, तुम्हारी केयर करता रहूँगा। पर ये सब अब नामुमकिन है। उसके बाद भी मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ। Thanks. उसके बाद भी मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ, अब मेरी ज़िंदगी में कोई भी नहीं आएगा। मैं सिर्फ तुम्हारे प्यार की यादों के सहारे अपनी पूरी ज़िंदगी काट लूँगा।
1200 रुपये निकालो।
मैं इतना भी गया गुजरा नहीं हूँ कि अब इस टेबल का बिल भी ना पे कर पाऊँ।
साला तुम्हारी दिल की फीलिंग्स जानने के लिए 1200 रुपये का कार्ड छपाना पड़ा।
क्या? अबे यार मिशू।
वैसे एक बात बताऊँ, तुम बातें बहुत बताते हो।